सफर की हद है वहाँ तक कि कुछ निशान रहे, चले चलो जहाँ तक आसमान रहे। ये क्या कि उठाए कदम और मिल गई मंजिल, मजा तो तब है जब पैरों में कुछ थकान रहे। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का इस शानदार Defence Wallah यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है मोहम्मद आसिम और यार आज हम लोग आपके लिए वो वीडियो लेके आए हैं जिसमें हम लोग उन सारे सवालों का जवाब देने वाले हैं जो आप लोग ने पूछे थे गूगल फॉर्म्स के थ्रू। जो लोग इस वीडियो को सीधे देख रहे हैं, मैं बता दूँ कि हमने कल कम्युनिटी पेज पे एक पोस्ट करवाया था और हमने वहाँ बताया था कि we are having gentleman cadet Nakul Arya with us और वो आपके इन सारे डाउट्स को आंसर करने वाले हैं। तो यार बिना किसी देर के मैं उनको यहाँ पर इनवाइट करता हूँ। नकुल सर प्लीज। तो नकुल सर हमारे साथ है।
Thank you
Heartiest welcome to you sir.
thank you
Sir, uh, सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले हम चाहते हैं कि आप अपने बारे में अपने एक्सपीरियंसेस को यहाँ बच्चों के साथ शेयर करें।
जय हिंद फ्रेंड्स, आई होप आप सभी इस पेंडेमिक सिचुएशन में काफ़ी फिट होंगे। I am ex gentleman cadet Nakul Arya. I completed my basic military training from Officers Training Academy Gaya and for the second phase मैं cadets training wing College of Military Engineering Pune में था। So sir I am really excited जो बच्चों के डाउट्स हैं उन्हें क्लियर करने के लिए। सो, शुरू करते हैं।
ओके, तो यार हम लोग ने क्या किया है कि आप लोगों के सवाल सर बहुत सारे थे, मतलब, लेकिन हमने सर को भी दिखाया और कुछ समझ में ये आया कि मोटे-मोटे तौर पर यही 10-12 सवाल जो है तुम लोग घूम घूम के वही पूछ रहे थे, है ना सर?
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
तो एक एक करके आप लोगों के सवाल लेते हैं और ध्यान रखिएगा यार अभी हमने उन्हीं सवाल पे फोकस किया है जो 14 नवंबर के लिए थे। तो सर का भी यही कहना था कि हम अपने इस डिस्कशन को वाइड ना करें जबकि नैरो डाउन करें, पहले फोर्टीन एग्जाम, 14 नवंबर के एग्जाम को फोकस करें, उसके बाद की चीजों को हम लोग उसके बाद देख लेंगे, ठीक है।
एग्जाम ओरिएंटेड है। यस
तो सर पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक सवाल बच्चे का आया था कि भैया अब जो है सिर्फ 3 दिन रह गए हैं इस NDA के पेपर में, तो व्हाट शुड वी डू, मतलब क्या करना चाहिए 3 दिन पहले एग्जाम से पहले?
फ्रेंड्स, जब मैं ऐसी सिचुएशन में था जब मेरे एग्ज़ाम के दो या तीन दिन रह जाते थे तो जो पढ़ाई का सिलेबस था वो लगभग कंप्लीट हो चुका होता था। तो ये जो लास्ट के दो से तीन दिन होते थे मैं कुछ नया ना पढ़ के जो मैंने पढ़ रखा है उसी पर फोकस करता था। ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो एक्स्ट्रा मॉक टेस्ट दे दिए जिससे कि मेरा फ्लो बना रहे, और कुछ नया ना पढ़ा, जो मैंने पढ़ रखा है उसे ही मैं बार बार रिवाइज करता रहता था और अपने फ्रेंड्स से बातचीत करता था और फैमिली मेंबर से बातचीत करता था, जिससे कि कुछ एक्स्ट्रा प्रेशर मेरे ऊपर ना आए और मैं काफ़ी लाइट माइंडेड फील करूँ। सो, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि instead of studying something new, जो आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है उसे ही आप दोबारा से रिवाइज करें। मैथ्स के फॉर्मूलाज हैं जो कि आपको काफ़ी हैंडी पड़ेंगे मैथ्स के एग्जाम में।
हिस्ट्री हो गई, geography, polity, economics, direct questions आते हैं। अगर आपने रिवाइज भी कर लिया, it will be really helpful for you in your exam.
Okay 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 तो मतलब भाई देखो यार, नया मत पढ़ो, सर का कहना ये है रिवीजन पे फोकस करो।
Yes
What is in crux कि revise revise and revise, that is more important than आगे पढ़ने से।
yes.
ओके सर, एक सवाल ये आया है कि क्या राइट स्ट्रेटजी है, माइंडसेट कैसा होना चाहिए जब आप पेपर दे रहे हो उस वक्त? तो एक सवाल था कि what is the right strategy and right mindset to attend the questions, question को अटेंड करते वक्त क्या माइंडसेट होना चाहिए?
क्वेश्चन को पढ़ने से पहले और क्वेश्चन सॉल्व करते हुए हमारा फोकस सिर्फ एक चीज़ होनी चाहिए कि एक सिंपल क्वेश्चन है जिसका मुझे आंसर निकालना है, जैसे कि हम घर पे बैठ के कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो और मेरे पास एक लिमिटेड टाइम होता है एक क्वेश्चन सॉल्व करने का। मैथ्स में एक मिनट समथिंग, दूसरे सेकंड एग्जाम में आ, लगभग डेढ़ मिनट के लगभग, और मुझे लगता है कि जो मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ वो दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट ले रहा है, तो मुझे वो क्वेश्चन अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि जो मैं समय इस क्वेश्चन पे लगाऊंगा उस समय में मैं दूसरे बाकी तीन चार क्वेश्चन सॉल्व कर लूंगा। सो पेपर अटेम्प्ट करते हुए एकदम पर्टिकुलर कोई सवाल को आप जब अटेम्प्ट कर रहे हैं, सो उसमें मैं चाहूंगा कि जब आप उसे पढ़ें, एक सेकंड का पॉज लें कि वो क्या पूछ रहा है, क्योंकि हम बहुत ही छोटे छोटे वर्ड्स मिस कर देते हैं, नॉट और एंड। आप एक बार सवाल को लगभग दो बार पढ़ें, बैक टू बैक दो बार पढ़ें, जब आपको सवाल समझ आ जाए, आपको कुछ ना कुछ आपके दिमाग में स्ट्राइक करेगा कि ये ऐसे सॉल्व होना है, या फिर इसमें ये फॉर्मूला लगना है, या फिर मैंने ऐसा पढ़ा था। सो, ज़्यादा ना सोचते हुए कि मेरे दस ही क्वेश्चन हुए हैं या फिर समय खत्म हो गया, जो आप कर रहे हैं उस मोमेंट पर उसी पे फोकस करें, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन पर ही आपका फोकस रहना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, ओके ओके। सर का मतलब कहने का यह है कि यार सवालों को ध्यान से पढ़ना, जल्दबाजी मत करना, हड़बड़ाना मत कि आता हुआ सवाल गलत कर जाओ, ठीक है, तो ध्यान से, है ना। सर एक सवाल बच्चे का ये था कि देखिए नेगेटिव मार्किंग भी इसमें है, है ना, तो ये काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है।
हाँ जी,
काफी बच्चों के सवाल हमारे लेक्चर्स में भी आते रहते थे कि हम क्या करें, मतलब अगर कोई सवाल है हमको नहीं आ रहा है, हम उसको अटेम्प्ट करें, किस मतलब किस हद पे जाके उसको अटेम्प्ट करें ना करें, तो how to avoid this negative marking वाला पॉइंट,
हाँ, ये एक ऐसी चीज़ है जितने पेपर में सवाल आते होते हैं उससे ज़्यादा में डाउट होता है, और ये आपके साथ नहीं है, मेरे साथ भी है, आपके साथ जो फेलो आपके फ्रेंड्स एग्जाम लिख रहे हैं उनके साथ भी होगा कि आप दो ऑप्शंस में जाके कंफ्यूज हो जाएंगे, या फिर आपको पता होगा कि ये ऑप्शन तो नहीं है, बाकी हो सकता है कोई। अब ऐसी सिचुएशन में क्या करें, अगर सवाल का आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है तो तो अवॉइड करेंगे, बट जब सिचुएशन ऐसी हो कि दो में से एक आता है, या फिर ये पता है कि ये दो ऑप्शन तो नहीं हो सकते, बाकी दो में से कोई एक होगा, बट मैं श्योर नहीं हूँ, एलिमिनेशन की तरह।
एलिमिनेशन की तरह।
अब इसमें दो चीज़ें हैं। अब आप ऑलरेडी उतने क्वेश्चंस सही अटेम्प्ट कर चुके हैं जितने पर्टिकुलर मार्क्स चाहिए आपको एग्जाम में। सपोज मैथ्स में आप ऑलरेडी इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर चुके हैं कि आपको उम्मीद है कि मेरे 120 क्रॉस हो जाएंगे, सो आपको कुछ ज़रूरत नहीं है अननेसेसरी रिस्क लेने की।
बट आपने क्वेश्चन ही इतने अटेम्प्ट करें कि अगर सब सब सही भी होंगे तब भी आपके मार्क्स 90 या 100 ही बनेंगे, तो तो आपको रिस्क लेना भी पड़ेगा और अपने आप को पुश करना भी पड़ेगा। लेकिन मैं चाहता हूं कि जब आप एक बार गो थ्रू करें पेपर से, आप एक बार गो थ्रू कर लिया, आपको जो जो आते थे आपने वो क्वेश्चन मार्क कर दिए ओ एम आर शीट में, उसके बाद आप दोबारा गो थ्रू करें। जो क्वेश्चन आपको पिछली बार नहीं आए थे, मैं चाहता हूं आप उन्हें मार्क करो, सर्कल करो, डॉट करो और उनके ऊपर फर्दर 30 सेकंड एक मिनट बिताओ। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, पूरा पेपर सॉल्व करने के बाद हमें आइडिया होता है, हाँ जो पहले क्वेश्चन था वो ऐसे सॉल्व होगा, लाइक क्वेश्चन क्वेश्चन से रिलेटेड होते हैं। तो मैं चाहता हूं कि पहले जो आता है आपको आप वो करो, जो नहीं आता या फिर जिसमें आपको डाउट है वो आप सेकंड अटेम्प्ट में दोबारा से गो थ्रू कर रहे हो तब अटेम्प्ट करें।
बिल्कुल। ठीक है, तो भैया ध्यान से सुन लो इन बातों को, काफ़ी इंपॉर्टेंट टिप्स हैं। सर का अपना एक्सपीरियंस है, सर का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा है। सर अपना एक्सपीरियंस तो एक बार अभी तक प्लीज़।
एक्सपीरियंस तो सर ये है कि अकेडमी गया जब मैं भी एस्पिरेंट था, NDA क्लियर हुआ, उसके बाद एसएसबी भी क्लियर हुआ और मेरिट और मेडिकल्स वगैरह। जब अकेडमी गया तो पता चला कि फिजिकल की तो कोई बात ही नहीं कर रहा कि आप इतने पुशअप मारते हो, इतने चिनअप मारते हो, इतनी रनिंग करते हो, कोई पूछ ही नहीं रहा।
हम्म,
ये तो अकेडमी का काम है आपको ट्रेन करना।
राइट,
सब बात करते थे कि आप मेंटली कितने रोबस्ट हो या फिर टफ हो, और वो अलग-अलग सिचुएशन से ट्राई होता था।
हम्म,
आप 2 किलोमीटर भागते हो, हाँ ठीक है भागते हो, क्या आप 5 किलोमीटर भागने का दम रखते हो?
हम्म,
चाहे भागा ना जाए, हाँ ठीक है सर बेहोश हो जाऊंगा 2.5 किलोमीटर में, लेकिन 5 किलोमीटर तक पुश करूंगा, गिव अप नहीं करूंगा।
बिल्कुल,
सो, मैं यही बताना चाहता हूँ, इवन if आप पेपर कर रहे हो, 10 क्वेश्चन आपको नहीं आते, सिंपली 2 पेज पकड़ो, टर्न करो, 10 क्वेश्चन आगे, वहां से करना स्टार्ट करो।
हम्म,
फ्रेंड्स, मैं जा-, मैं चाहता हूं कि आप एक चीज समझो, ये कोट है और आप इसे अपने दिल में भी बिठाओ, डोंट डाई बिफोर डेथ। अभी बहुत लंबा पेपर बचा हुआ है, आपको सब आ जाएगा।
बिल्कुल,
ऐसा हो सकता है आपने पहले ही क्वेश्चन 10 हिस्ट्री के देख लिया और आपका हिस्ट्री वीक हो, लेकिन आपको साइंस बड़ा अच्छा आता है लेकिन वो बाद में था, तो आप पहले सीधा साइंस पे जंप करो और वही सॉल्व करो। और जहां तक सर बात अकेडमी की है, दोस्त आपके ऐसे बनते हैं कि सपने भी आपको उन्हीं के आते हैं, आपकी जो मेमोरीज बनती है उनके साथ, आप उनके साथ पढ़ते हो, खेलते हो।
<laughs> हम्म, राइट,
लगभग जब आप अपना 24 घंटे किसी व्यक्ति के साथ बिताते हो, अपने कोर्समेट्स के साथ बिताते हो, तो आपका अलग तरीके का बॉन्ड डेवलप हो जाता है, जैसे पेरेंट्स के साथ होता है।
डेफिनेटली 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 बिल्कुल। तो, अ, भैया सर की ही और जुबानी आगे सुनते हैं। सर तो मतलब जैसे आपने एक मेंटल स्ट्रांगनेस वाली बात करी कि मेंटली स्ट्रांग होना चाहिए, तो कई देखिए हमने यहाँ पर एक क्वेश्चन नहीं लिया है, लेकिन फिर भी एसएसबी की बात बच्चे बहुत कर रहे हैं, ठीक है, वो चीज़ हम 14 नवंबर के बाद जरूर बात करेंगे, लेकिन एक जिस्ट में अगर सर से पूछें कि क्या ये मेंटल स्ट्रांगनेस आपकी is this SSB all about, क्या ऐसा कुछ है?
Sir, it's all mental. Simple sentence, ज़्यादा मुश्किल नहीं है समझना। It's all mental. क्योंकि हमें एक चीज़ समझनी होगी, आर्म्ड फोर्सेस कोई जॉब नहीं है कि आप ग्रुप ऑफिसर लग गए, आपको लग्जरीज मिल रही हैं और आप एंजॉय कर रहे हैं। It's a raw duty.
Right,
Your wrong decision will not just, uh, create some, uh, uh, monetary loss to the nation. We lose people.
बिल्कुल सही।
एक रॉन्ग डिसीजन और लोग मरते हैं, किसी के फादर, किसी का सन, किसी का भाई, किसी का हस्बैंड। मॉनेटरी लॉस रिकवर हो सकते हैं, ये लॉसेज रिकवर नहीं हो सकते।
हम्म, हम्म,
So you have to be mentally so tough that the decision you are making, you have weighed each and everything, A to Z, all the points, आप सब कुछ कंसिडर कर चुके हो।
hmm,
क्योंकि जब आप लड़ोगे बॉर्डर पे जाके, वहाँ पे आपके पास लग्जरीज नहीं होंगी कि मेरे पास गाड़ी भी हो पहाड़ में चलाने के लिए, बाइक भी हो और मैं टेंट भी हो, हीटर भी हो। It all comes to your mind.
Hmm,
And आप जितने ज़्यादा मोटिवेटेड हो, and NDA is about choosing the future officers.
Right,
अगर ऑफिसर ही मोटिवेटेड नहीं है, मेंटली टफ नहीं है, then how can you expect your jawan to fight for you?
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल,
So tough तो आपको होना पड़ेगा, थोड़ा आप बनोगे, ज़्यादा अकेडमी बना देगी।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो भैया ये एग्जाम की डिमांड हाउ इज द जोश वाला बात है, हाई होना चाहिए एकदम। सर आगे बढ़ते हैं, एक सवाल बार-बार मुझे भी कल के लेक्चर में पूछा गया, ये expected cut off, sectional cut off, ये मुझे लगता है कि, अ, मतलब it's not the right time to give the answer, है ना, ऐसा कुछ है सर?
हर साल हर छठे महीने NDA का एग्ज़ाम होता है, कट ऑफ ऊपर नीचे होती है। जब मैं एग्ज़ाम दे रहा था, मैंने तो लगभग 50 नंबर का कट ऑफ का ऊपर नीचे जाना देखा था सर।
हम्म।
कभी 280 आ रही है तो नेक्स्ट वाले में 330, 340 आ गई। तो इस पे एग्जैक्ट आंसर तो कोई भी नहीं दे सकता। हाँ, जब एक बार एग्ज़ाम हो जाता है उसके बाद एक जनरल एस्टिमेट दिया जा सकता है। बट जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है और मैंने ऑब्जर्व करा है, जनरली NDA की कट ऑफ अगर हम 340, 330 के अराउंड कंसिडर करें तो एक अच्छा एस्टिमेट होगा।
ओके, ओके, मतलब ये है, हम लोग कह सकते हैं कि, अ, पुराने ट्रेंड्स को देखते हुए, बट अगेन आप जो कह रहे हैं सर का कहना ये है कि हम पेपर से पहले उस चीज को नहीं बता सकते।
यस सर, नहीं नहीं,
पेपर देखिए आसान आ गया तो कट ऑफ ऊपर चली जाएगी, पेपर टफ आ गया तो कट ऑफ नीचे आ जाएगी।
बहुत ऊपर।
ऑल्सो डिपेंड करता है सर कितने लोग एग्जाम दे रहे हैं, कितनी वैकेंसीज है, इन सब चीजों पे कट ऑफ डिपेंड करती है, राइट।
यस,
अब वुमेन भी है तो you can not make a guess, मतलब ये सब चीजें। तो सर कोई रिजर्वेशन ऐसा होता नहीं है डिफेंस सर्विसेज में? बिल्कुल नहीं है, सबके लिए,
बिल्कुल भी नहीं। फ्रेंड्स, आर्म फोर्सेस में कोई भी रिजर्वेशन नहीं होता, which is the best part of the armed forces, because, uh, यहाँ पे demand of the job, demand of the duty और the service is bit different.
which is the best part.
And जहाँ तक सर हमने कट ऑफ की बात करी, उसी में मैं एक पॉइंट ऐड और करना चाहूँगा। कट ऑफ कितनी हो, हमें तो अपना पुश करना है। We have to give our best, because when we will be fighting the enemies, they won't ask कि तुमने कट ऑफ 2 नंबर से क्लियर करी थी या 1000 नंबर से।
Hmm,
They will just want the best guy.
Right,
And in adding to this, जब हमारा सबसे कमज़ोर व्यक्ति उनके सबसे मजबूत से ऊपर होगा तब तक हम जीतते रहेंगे, वरना चांसेस कम हो जाएंगे।
अच्छा सर, इसमें एक सवाल और आया था एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बाद, इंडिविजुअल सेक्शनल कट ऑफ भी कुछ कैसा क्या होता है, कितना कितना?
हाँ, ये मेरे साथ तो नहीं हुआ, बट मेरे साथ जो दोस्त थे उनके साथ काफ़ी होता था कि जो पेपर टू है वो तो वो पूरा अटेम्प्ट करते थे सर, उसमें उनके 600 में से 400, 450 नंबर आते थे, लेकिन मैथ्स में उनके नंबर 50 ही रह जाते थे।
छः सौ मार्क्स। हम्म। हम्म।
तो जहाँ तक पेपर वन और पेपर टू की बात है, उसकी कट ऑफ जनरली 25% होती है क्वालिफाइंग। वरना बच्चे क्या करते हैं, मैथ्स वीक होता है तो गेट का पेपर ज़्यादा अटेम्प्ट करते हैं, नंबर तो आपके ज़्यादा आते हैं, लेकिन आपका मैथ्स क्लियर नहीं, नहीं होता, उस वजह से आपकी ओवरऑल कट ऑफ क्लियर नहीं होती।
ओके, ओके।
तो both the in both the exams paper one and paper two आपको लगभग 25-25% नंबर स्कोर करने होंगे।
25% मतलब ऐसा नहीं हो सकता भैया आप मैथ्स में एकदम ज्ञानी हैं तो आप 300 नंबर स्कोर कराए और आप गैट में 50 नंबर स्कोर कर रहे हैं तो आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे।
बिल्कुल।
ओके सर, एक सवाल यहाँ पर और आया था कि एक ओएमआर शीट को लेकर, अ, बच्चों का सवाल था कि सर डायरेक्ट सवाल पढ़ते ही भरना शुरू कर दें या पहले क्वेश्चन पेपर टिक कर लें उसके बाद करें, मतलब how to fill the OMR sheets, क्या स्ट्रेटेजी सही रहती है एग्जाम में?
जो बच्चे पहली बार एग्जाम दे रहे हैं, जो पहले दे चुके हैं उन्हें तो एक्सपीरियंस है, जो पहली बार दे रहे हैं मैथ्स का एग्ज़ाम में ढाई घंटे का एग्ज़ाम है, आपके पास टाइम नहीं बचता लास्ट तक, आप क्वेश्चन सॉल्व ही करते रहते हो। सो, मैं मेरी ये स्ट्रेटेजी थी जो मैं फॉलो करता था। एक एग्ज़ाम एक क्वेश्चन सॉल्व करा, एक फिल करूँगा तो टाइम लगता है, तो मैं जनरली एक पेपर पे जनरली चार से पाँच क्वेश्चन होते थे वो सॉल्व करता था। तो सपोज एक पेपर पे पाँच क्वेश्चन है, मैंने तीन सॉल्व करे, तो मैं फिर वो पाँच फिल करता था, लाइक दो खाली छोड़ता था और तीन फिल करता था, जिससे कि गलती नहीं होती थी। छोटी गलतियां कैसे, क्वेश्चन फिफ्टी का आंसर मैंने फोर्टी नाइन में भर दिया या फिर फिफ्टी का फिफ्टी वन में भर दिया, सवाल सही करा लेकिन जवाब गलत भर दिए।
हाँ। हम्म, हम्म, बिल्कुल।
सो, मैं एक पेज करता था उसके बाद भरता था।
हाँ।
अगर आप चाहते हैं कि मैं पूरा पेपर सॉल्व करूँ और लास्ट में भरूँ तो आपके पास टाइम नहीं बचेगा। सो आई विल सजेस्ट करते रहो और भरते रहो।
बिल्कुल, बिल्कुल। सिली मिस्टेक्स को भी अवॉइड करिए कि ये ब्लंडर्स ना हो जाएं कि हम पेपर में तो सही सॉल्व कर गए लेकिन ओएमआर में गलत मार्क करके आ गए।
यस,
ओके ओके ठीक है सर। एक सवाल यहाँ जो बच्चों का पूछा जा रहा है, एक मेरे ख्याल से बहुत जरूरी भी है, अ, इन एग्जाम और शीट और क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट से अलग हटके है। सर कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि क्या स्केड्यूल फॉलो करें, है ना, कोई अपने आप को काम डाउन करने के लिए बच्चों ने पूछा है कि व्हाट शुड वी ईट, कितना हम सोएं, कितना पढ़ें, ये भी पूछा जा रहा है।
हाँ जी,
कुछ ने यहाँ पर पूछा है कि हम, अ, पानी कैरी करें, रुमाल ले जाएं, पेन रखें एक्स्ट्रा, तो इन सब चीजों को कैसे और टैकल करना है?
बिल्कुल।
फ्रेंड्स, हमें एक चीज़ समझनी होगी, तैयारी हम कर चुके हैं, लेकिन अगर हमने एग्जीक्यूशन सही नहीं करा तो सारी तैयारी ख़राब हो जाएगी। सो जहाँ तक एग्जीक्यूशन का पार्ट है ओ एम आर शीट, आप ओ एम आर शीट को बहुत ही ढंग से और आराम से भरिए, जिस जिससे कि उसमें कुछ भी गलती ना हो। जहाँ तक दूसरा चीज़ है कि हम क्या स्केड्यूल फॉलो करें,
स्केड्यूल फॉलो करें, वाटर कैरी करें, हैंडकरचीफ, पेन, ये सब चीज़ें।
हाँ जी हाँ जी। तो जो मैं करता था, लगभग जैसे अब तीन दिन बचे हैं एग्ज़ाम के, तो लगभग तीन दिन पहले मैं रेस्ट करना शुरू करता था, अपने घर वालों से बात करता था, जो खाना मुझे पसंद है, जो डिशेज मुझे पसंद है, मिठाई पसंद है, वो मैं खाता था, खुश रहने की कोशिश करता था, बातें करता था, अपने आप को एक हैप्पी मूड में रखता था मैं, जिससे कि जो मैंने पढ़ा है वो मैं मैक्सिमम आउटपुट दे सकूँ।
हम्म। हम्म।
और ये मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा, carry a water bottle with you in the exam. Question solve कर रहे हो, थक गए, पांच क्वेश्चन करे, नहीं आया एक, एक का भी answer, take a two sip of water, you will feel relax.
बिल्कुल।
Carry a handkerchief, आपको लग रहा है नहीं हो रहा मुझसे, काफ़ी ज़्यादा अजीब लग रहा है, बस हैंकरचीफ को आंखों के ऊपर रखो दो सेकंड के लिए, you will feel relax and you won't believe कि आपके सारे क्वेश्चन उसके बाद होते चले जाएंगे। सो मेन चीज़ है जो आता है उसे मैक्सिमम आउटपुट देना। And please carry a extra pen, जो पेन आप यूज कर रहे हो अगर वो खराब हो गया तो तो you can not do these silly mistakes at this time.
Okay okay तो जैसा कि आप पीछे देख भी पा रहे होगे, सर का ये कहना है कि यार देखो सो अच्छे से, ऐसा नहीं है कि सोना कम कर दो, तीन दिन बचे हैं, उलझन होने लगे, एनजाइटी होने लगे, एनजाइटी इन सब चीज़ों से बचना है, टेक अ गुड स्लीप, क्योंकि देखो यार माइंड को रिलैक्सेशन चाहिए, है ना।
Yes.
अब आपको वो जो आपके एग्जाम के घंटे आ रहे हैं उसमें आप कितना आपका माइंड प्रॉपरली काम कर रहा है।
दोस्तों से बात करो, एक्सेप्ट NDA टॉक्स।
बिल्कुल <laughs> बिल्कुल बिल्कुल। तो देखो यार तुम लोगों को लग रहा होगा ना ये सब चीजें क्या है, बट I think ये साइकोलॉजिकल चीजें हैं जो काफी मैटर करती हैं, आपका रोल काफी प्ले करेगी।
हाँ जी, काफी।
मतलब आपको सब आ रहा होता है, उसके बाद भी आप परेशान हो जाओगे यार ये नहीं होगा, ऐसे लग रहा है ना। सर बहुत लोग बच्चे ये भी कह रहे थे कि सर आ, हम ऐसे समझ पा रहे हैं कॉन्सेप्ट को, लेकिन जब सवाल लगा रहे हैं तो वो सवाल हो नहीं रहे हैं। तो मतलब क्या ऐसा क्या प्रॉब्लम फेस कर रहा है बच्चा, कैसे सॉल्व करे उसे?
अगर आप कॉन्सेप्ट समझ पा रहे हैं और तब क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, जो पर्टिकुलर वो कॉन्सेप्ट है या फिर टॉपिक है जो आप सॉल्व नहीं कर पा रहे, उसके कुछ आप क्वेश्चन सॉल्व करें, क्योंकि कभी-कभी कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंडिंग अलग और उसका एप्लीकेशन अलग होता है।
बिल्कुल।
तो मैं नहीं चाहता कि आते हुए भी आप कुछ सवाल ना कर पाएँ क्योंकि आपको उसका एप्लीकेशन पार्ट नहीं आता था। सो उस पर्टिकुलर टॉपिक को पकड़ें, उसके पाँच छः सात आठ हद से हद दस क्वेश्चन करें, आपको कॉन्फिडेंट फील होगा। आप क्वेश्चंस तो इमेजिन कर नहीं सकते कि यही आएगा, आपको अपने कॉन्सेप्ट को यूज करना आना चाहिए। सो उस पर्टिकुलर चीज़ पे फोकस करें और उसके डेडिकेटेड क्वेश्चन सॉल्व करें, बट ज़्यादा नहीं, हद से हद दस।
नकुल सर एक बात और, जैसे यहाँ पर ये हमारे उसमें लिखा भी है, ये एग्जामिनेशन सेंटर मतलब बहुत लोगों रश करते हैं, लास्ट मोमेंट पे जाते हैं और एग्जाम कभी सेंटर नहीं मिलता है, गलत सेंटर पहुंच गए, तो क्या उसके लिए आप मतलब बच्चों को क्या सजेस्ट करेंगे?
जितना एग्ज़ाम की तैयारी ज़रूरी है उतना ही एग्जीक्यूशन ज़रूरी है। एग्ज़ाम सेंटर पता है, मैंने मन में सोच लिया सुबह ही गूगल मैप्स पे डालूँगा और सर्च करके चला जाऊँगा, सिर्फ एग्ज़ाम से दस मिनट पहले पहुँचूँगा। बट अगर ऐसा नहीं हुआ तो हो गए छः महीने बर्बाद, और जिसका लास्ट अटैम्प्ट है वो। और अगर मैं एक अच्छा समझदार व्यक्ति हूँ और मैं अपने एफर्ट्स की रिस्पेक्ट करता हूँ तो मैं सुबह घर से एक घंटा पहले ही निकल जाऊँगा, आराम से सेंटर पे पहुँचूँगा समय से। अगर सेंटर नहीं भी मिला तब भी मेरे पास लगभग एक घंटा होगा सेंटर को ढूँढने के लिए। मैं सेंटर के पास जाऊँगा और अपनी एनर्जी ज़्यादा वेस्ट नहीं करूँगा, एक कॉर्नर पे या फिर साइड में खड़ा हो जाऊँगा, बैठ जाऊँगा, क्योंकि अभी मेरा सबसे पहला एग्ज़ाम है मैथ्स का। अगर मैं अभी अपनी एनर्जी वेस्ट कर दूँगा तो मैं मैथ्स का एग्ज़ाम नहीं लिख पाऊँगा। सो मैं आराम से साइड में खड़ा रहूँगा, पानी पीता रहूँगा, पानी पीते रहे, हर पंद्रह बीस मिनट में एक छोटी सिप लेते रहे, मैं आराम से अपनी एनर्जी कंजर्व करूँगा, जो कि एक a very small battle is coming my way, paper one and paper two, उसके लिए मैं अपनी एनर्जी कंजर्व करूँगा।
हम्म। बिल्कुल। right. ठीक है, ठीक है। सर एक जैसे बच्चे एग्जाम देने जाते हैं, यहाँ एक सवाल ही बच्चे का आया था ये चीज़ कि हम दो एग्जाम्स के गैप के बीच में क्या करें, मतलब what do what to do in gap between exams, क्या करना चाहिए हमको, वो चीज़ आप बताइए।
बिल्कुल, बहुत इंपॉर्टेंट। मैं जो गलती स्टार्टिंग में मैंने करी वो ये थी कि मैथ्स के एग्ज़ाम को बहुत ही ज़्यादा सीरियसली लिया और पेपर टू को सोचा ये तो हो ही जाएगा। बट सर वो जो लगभग गैप मिलता है ढाई से तीन घंटे का, मैं ये सजेस्ट करूँगा कोई ऑयली फूड ना खाएँ, क्योंकि दोपहर के टाइम एग्ज़ाम हो रहा होता है तीन चार बजे खाने के बाद, ऐसा नहीं कोई भी चाहेगा कि वो एग्ज़ाम के दौरान सो जाए।
हम्म। हम्म।
पानी पीते रहिए, लिक्विड पीजिए, आपको लगता है आपको माजा, फ्रूटी, फैंटा कुछ पीना चाहिए आप पीजिए, बट ज़्यादा ऑयली फूड मत खाइए।
हम्म।
उन बचे हुए दो घंटे में आप अगेन रेस्ट करिए, कहीं पे बैठ जाइए पेड़ की छाँव में, साइड में कॉर्नर में खड़े हो जाओ, क्योंकि आपको एनर्जी फिर से कंजर्व करनी है।
राइट। हम्म।
सेकंड एग्जाम, आपका एग्जाम टू हो जाता है, आप सेंटर से बाहर आओ, आपको घूमना है और कुछ खाना है, आपका मन है, अब वो आराम से खाओ। लेकिन ये जो एग्ज़ाम का इंटरवल है इसमें मैं चाहूँगा कि आप अवॉइड करें।
बिल्कुल, ओके। सर एक सवाल और है, जैसे बच्चों ने कहा पूछा एसएसबी इन सब के बारे में बात कर रहे हैं बच्चे, तो मैं एक बार मतलब हमने ये देखा है कि what they are basically trying to ask कि एग्जाम्स के बाद या रिजल्ट आने के बाद या रिजल्ट आने से पहले बीच में क्या करना चाहिए, मतलब कहीं ना कहीं वो एसएसबी पूछ रहे हैं, बट अभी हम देखिए एसएसबी की बात नहीं कर रहे हैं, हम अपना फोकस फोर्टीन पे फोकस मतलब नैरो डाउन करते हैं, बट राइट नाउ फिर भी अगर आपके इस तरह के क्वेश्चन का जवाब देना है तो मैं यहाँ पर सर से सवाल यही पूछना चाहता हूँ कि सर एक बच्चे का सवाल है, what should we do in time after exam and results या बिफोर रिजल्ट्स, क्या करना चाहिए?
हाँ। ओके।
तो जनरली एग्ज़ाम के बाद लगभग एक से डेढ़ महीने का समय हमें मिलता है जब रिजल्ट डिक्लेयर होता है। उसमें पता चलता है कि किसका क्लियर हुआ, किसका नहीं हुआ। तो वो डेढ़ महीना आप ऐसा समझ लो कि इनएक्टिव पीरियड होता है एक एस्पिरेंट के लिए।
हम्म।
तो मैं सजेस्ट करूँगा आप लोग उस समय में अपने फिजिकल फिटनेस पे काफ़ी ज़्यादा फोकस करें।
हम्म। हम्म
फिजिकल फिटनेस जैसे कि कोई आपको ये नहीं चाह रहा कि आप मैराथन दौड़ने लगें डेढ़ महीने बाद, लेकिन अगर आप सुबह उठ के आधा घंटा भी पार्क की सैर करते हैं and you are a young gentleman and a lady of age seventeen eighteen hardly, so अगर हम मेहनत नहीं करेंगे तो कौन करेगा?
हम्म हम्म बिल्कुल।
सो, सुबह उठना, अगर आप उस डेढ़ महीने में अपनी दो किलोमीटर भागने की पेस बना लेते हैं, so let me tell you ये जितना रिक्वायर्ड है उससे ज़्यादा है।
हम्म हम्म हम्म
तो यही सजेशन होगा कि आप अपने फिजिकल फिटनेस पे काफ़ी ज़्यादा काम करें उस एक से डेढ़ महीने के बीच में।
बिल्कुल। ओके ओके। तो मतलब भैया देखो ये है कि पेपर हो जाए तो अपनी तैयारी आगे बनाए रखो, क्योंकि एसएसबी में जो चीजें आएंगी वो टेस्ट तो होंगी, बट आपको थोड़ा रिप्रेजेंटेबल लगना चाहिए, आपका फिजिक, आपका अपीयरेंस, ये बहुत मैटर करता है।
बिल्कुल। हाँ जी। बिल्कुल।
तो भैया अगर तोंद वोंद हो तो वो अंदर कर लो, है ना, मेरी तरह मत रखना, ठीक है, सर की तरह एकदम देखो, you have to be like, है ना, समझ रहे हो, देख रहे हो सर को आप लोग, तो ऐसे ही रखो। तो भैया सर कुछ यही सारे एग्जाम्स थे, और ये एक पॉइंट यहाँ पर था, ये मुझे बड़ा सही लग रहा था, ये ये सब मूवीज हमने देखी होगी ड्यूरिंग एग्जाम, इसका भी ऑप्शन लगा देता हूँ, नहीं लगाना था। तो मतलब सर का भी यही कहना था कि सर वाइल्ड गेसेस हम ना करें, अवॉइड करें, बिल्कुल वाइल्ड गेसेस अवॉइड करें और स्मार्ट गेस करें।
अवॉइड अवॉइड करें, बिल, बिल्कुल अवॉइड करें।
अगर हमको किसी ऑप्शन के क्वेश्चन के चार ऑप्शन में दो पता है कि ये तो बिल्कुल नहीं है तो उसको एकदम छोड़ दें।
हाँ जी, एकदम
एंड इंपॉर्टेंटली आपको रियलाइज हो रहा है कि आपने almost fifty percent of the question solve कर दिया।
कर दिया।
अब आपके पास दो ऑप्शन अगर आप स्मार्ट गेस कर पा रहे हो तो, क्योंकि यार यूपीएससी है सर, तो आपको इतना आसान नहीं देगा कि आप एकदम टिक
बिल्कुल सर, इतना आसान नहीं है। आपने ऑलरेडी आप सेफ जोन में आ चुके हैं, आपने मैथ्स में ऑलरेडी सेवेंटी एट्टी क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लिए, आपको पता है कि आपके इसमें पेपर में अच्छे नंबर आ जाएंगे, तो आप ओवर अटेम्प्ट करके अपने नंबर क्यों घटाना चाहोगे?
कर दिए।
या तो ऐसा हो कि आपने अटेम्प्ट ही चालीस क्वेश्चन करे हैं और उसमें से उम्मीद करते हैं तीस पैंतीस सही होंगे, तो आपके नंबर ही अस्सी से कम आ रहे हैं।
हम्म हाँ।
सो उस सिचुएशन में आप गेस कर सकते हो और आपको गेस करना चाहिए, लेकिन आप वो चीज़ नहीं कर सकते कि सत्तर अस्सी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया और उसके बाद आप ओवर अटेम्प्ट स्टार्ट करो।
ठीक है, ठीक है। तो भैया आई थिंक दोस्तों ये सारे सवाल जो घुमा फिरा के इतने सारे लोगों ने पूछे, तो ये कहीं ना कहीं उनमें से सबके आंसर्स ऑलमोस्ट मिल गए होंगे कैसे एग्जाम को हैंडल करें। एंड सर की ये जो टिप्स हैं, उनका जो एक्सपीरियंस है, उनका जो अनुभव है, वो आप लोगों के साथ उन्होंने शेयर किया। तो होपफुली आप लोग एग्जाम को अब अच्छे से करेंगे। तो सर बच्चों के लिए मतलब थैंक यू सो मच. मैं आपसे पहले बोलूँगा कि आपने इनको अपना एक्सपीरियंस शेयर किया और अपने बारे में अपने जो टिप्स हैं वो दिए, ताकि इन फोर्टीन नवंबर को ये सब चीज़ों को एग्जीक्यूट करो जो सर ने बताया है।
हाँ जी,
ठीक है, तो सर थैंक यू कर दीजिए बच्चों को एक बार ऑल द बेस्ट करके हम लोग मिलते हैं दोबारा फिर कभी।
बिल्कुल।
ठीक है, तो पढ़ाई करते रहो सब लोग यार, ऑल द वेरी बेस्ट.